हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्के में हम चैनल उपचार नुस्के में डेली एक लेटिस वीडियो अपलोड करते हैं यदि आप हमसे जूरना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल उपचार नुस्के को सब्सक्राइब करें साथ ये बैल आइकन को भी जरूर क्लिक करी जिससे आपको हमारे दौरा अप्लोड की गई सबी वीडियो सबसे पहले देखने को मिले जानिए मुलांग तीन वाले लोग कैसे होते हैं अंक जोतिस के अनुसार अंकों का हमारी जीवन पर काफी असर पड़ता है अतांकों के हिसाब से वेक्ति के सभाव और हाव भाव में परिवर्तन होते हैं जिनें अंक जोतिस में मुलांग कहते हैं मुलांग जन्म के अधार पर एक से लेकर नौ तक माने जाते हैं आज हम आपको मुलांग तीन वाले लोगों के सभाव, लव लाइफ, आर्थिक इस्तिती, केरियर, सिक्षा, आदि के बारे में बताने जा रहे हैं यदि आपका जन्म किसी भी महिने की 3, 12, 21 और 30 तारीकों हुआ है तो आपका मुलांग 3 होगा सबसे पहले जानते हैं मुलांग कैसे निकाले मुलांग का अर्थ है आपके जन्म की तारीक, यदि आपका जन्म 2 मार्च को हुआ है तो आपका मुलांग 2 होगा मुलांग का महीने से कोई मतलब नहीं होता मुलांग के लिए सिर्फ जन्म तारिक देखी जाती है और मुलांग सिर्फ एक ही अंक में होता है इसलिए यदि आपका जन्म 9 से अधिक संख्या जैसे 11 तारिक को हुआ है तो आप उन्हें आपस में जोड़कर अपना मुलांग निकाल सकते हैं जैसे 11 तारिक का मुलांग 1 प्लस 1 इकोल टू होगा इसे परकार आप सभी लोग अपने जन्म तीथी से मुलांग निकाल सकते हैं अब बात करते हैं मुलांग तीन वाले लोगों की लखी चीजों के बारे में लखी नंबर 3, 6 और 9 वाली तारीकी लखी डे, भरस्पतिवार, शुक्रुवार और मंगलवार, लखी कलर, बैगनी, नीला, लाल और गुलाबी रंग अब बात करते हैं मुलांगतीन वाले लोगों के सभाव के बारे में अंकर जोतिस के अनुसारा मुलांगतीन का स्वामी ग्रह बरस्पती है बरस्पती देव के परभाव से ऐसे लोगों का दुनिया में बहुत नाम होता है मुलांगतीन वाले लोग बहुत सवाभी मानी होते हैं, इन्हें बेवज़ा किसी के आगे जुकना पसंद नहीं होता ये लोग हर शीर अपने दम से करना पसंद करते हैं अताई किसी का भी एहसान अपने उपर नहीं लेना चाहते हैं और नहीं इन्हें अपने लाइफ में किसी का भी हक्स्तचे पसंद होता है। ये सभाव से काफी सहासी भी होता है, इन्हें अच्छाई और सच्छाई के मारग पर चलना पसंद होता है। बरसपती देव के परभाव के चलते ही मुलांग तीन वाले लोग बहुत महनती भी होते हैं ये अपना हर काम पूरे मन से करते हैं इन्हें अपने कामों के लिए दूसरों पर निर्बर रहना पसंद नहीं होता वहीं दोस्तों की बात करें तो मुलांग तीन वालों की दोस्ती तीन, छे और नौ मुलांग वालों से ज़्यादा अच्छी मानी गई है खुबसूरत और आकश्टिक टीजे इन लोगों को बहुत पसंद होती है वैसे तो इन्हें समानी तोर पर गुस्ता बहुत जल्दी नहीं आता लेकिन अगर गुस्ता आ भी जाए तो भी इस सिचुएशन के हिसाब से खुद को संभाल लेते हैं इनकी सबसे खास बात यह होती है कि यह अपनी गलतियों से सीखते हैं और गलतियों को ना दोहराते हुए नई शुरुवात में भरोसा रखते हैं अब बात करते हैं मुलांग तीन वाली लोगों के कैरियर के बारे में कैरियर की बात करें तो अपनी काम और कैरियर को लेकर यह बहुती सतर की रहते हैं बरस्पती गरह को ग्यान का देवता भी कहते हैं इसलिए ऐसा माना जाता है कि इनके परभाव से तीन अंक वाले लोगों का परदर्शन पढ़ाई में काफी अच्छा रहता है ये उच्छ सिक्षा प्राप्त करते हैं वैसे तो ये अपनी लाइफ को इन्जॉय के साँ जीना पसंद करते हैं लेकिन अपने सपनों को साकार करने में ये महनत भी खूब करते हैं इसके लावा इनकी खेल कूद में भी अधिक रूची रहती है इस अंके कई जातक खेल कूद में भी अपना कैरियर बनाते हैं और सफल होते हैं गुरू गरह के परभाव से मुलांग तीन वाले लोग काफी कलात्मा और अशनात्मक होते हैं अंकर जोतिस के अनुसार मुलांग तीन वाले लोग केरियर में सेना वे पुलिस, परसाशनिक अधिकारी, सचीव, लेखक, टीचर, सेल्समें, डिजाइनर, पॉलिटिक्स, बैंक जॉब, टेकनलोजी जैसे छेतरों में अधिक सफल रहते हैं अब बात करते हैं मुलांग तीन वाले लोगों के प्यार और विवाह के बारे में प्रेम और विवाह की बात करें तो मुलांग तीन वाले लोगों की लाइफ में कई राज होते हैं जो ये हर किसी से शेयर नहीं करते हैं हालंकि एक बार प्यार में पढ़ जाने के बाद ये अपने प्रेमी से हर बाद शेयर करने लगते हैं। ये अपनी फीलिंग्स को अक्सर कोई खुबसूरत गिफ्ट देकर ये अच्छा प्लैन बनाकर जाहिर करते हैं। और समय समय पर ये अपने पार्टनर को स्पेशल फील कराते रहते हैं। सामानी तोर पर इनका वैवाहिक जीवन सुखी रहता है। प्यार के हर लम्हे को और खुबसूरत बनाने के लिए इनके पास काफी सारे ब्यूटिफुल आइडियाज होते हैं। ये अपने पार्टनर के साथ आउटिंग, डेट्स और फिल्म देखने जाना पसंद करते हैं। अब बात करते हैं मुलांग तीर वाले लोगों की आर्थिक सिथी के बारे में। आर्थिक सिथी के बात की जाए तो इनके आर्थिक सिथी सामानी रहती है, इनके पास अच्छी आमदनी के कई बड़ी आइडियाज होते हैं। आर्थिक मामलों में इनके सबसे खास खुबी यह होती है कि भविस्ति में पढ़ने वाले जरूरतों को लेकर ये पहरे से ही सतर करहते हैं। लेकिन कई बार इसके बदले में इन्हें इतना प्यार नहीं मिलता। हालें कि सबसे पहले अपने परिवार को प्रात्मिकता देते हैं। दोस्तों अगर आपको इस सभी जानकारिया पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल उप्चार नुसकी को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करना ना भूलें।